हेलो फ्रेंड्स, आपका अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, रेलवे एनटीपीसी 2024 के लिए हम अपने चैनल पर यूथ कंपटीशन टाइम्स की बुक से साइंस को कवर कर रहे हैं, जिसमें मैं आपके लिए physics के, बायो के और साथ में केमिस्ट्री के वीडियोस डालूंगा। तो आज हम physics के टॉपिक को कवर करने वाले हैं। पहला टॉपिक है आपका भौतिक राशियाँ। तो इससे रिलेटेड चलिए क्वेश्चन देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी राशि जो है वो अदिश राशि है। तो आपको अदिश और सदिश राशियों के बारे में पता होगा, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो पहला ऑप्शन है संवेग, दूसरा है बल, तीसरा है द्रव्यमान, चौथा है वेग। तो देखकर ही आप समझ गए होंगे कि जो द्रव्यमान होती है वो एक अदिश राशि होती है, क्योंकि इसमें केवल और केवल इसका परिमाण होता है, ठीक है, और इसमें दिशा नहीं होती है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आप ऑप्शन नंबर सी पर लगा सकते हो। थोड़ा सा डिटेल हम देखेंगे कि द्रव्यमान एक अदिश राशि है। वे भौतिक राशियां जिनमें केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं, अदिश राशियां कहलाती हैं। अब अदिश राशियों के कुछ एग्जाम्पल आपके सामने हैं, जैसे लंबाई हो गई, दूरी हो गई, द्रव्यमान, समय, क्षेत्रफल, आयतन। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका एक कार्य। कार्य भी दोस्तों एक प्रकार की अदिश राशि है। साथ में दोस्तों चाल और आवेश। सदिश राशियां दोस्तों वे राशियां होती हैं जिनमें परिमाण के साथ साथ दिशा भी होती है। अब इसमें आपको वेग, त्वरण, बल, भार, संवेग, विस्थापन, ये सारी की सारी जो हैं सदिश राशियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। कहता है डैश का केवल परिमाण है, दिशा नहीं, मतलब वो एक अदिश राशि की बात करना चाह रहा है। तो कार्य, आवेग, विस्थापन और बल में से अभी मैंने आपको बताया दोस्तों कार्य एक अदिश राशि है, तो इसमें केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं होती है। तो right answer option number A ही होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं। फिर से वही क्वेश्चन पूछा गया है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, क्योंकि संवेग, विस्थापन और बल बाकी के जो ऑप्शन है वो सदिश राशियां हैं, कार्य यहाँ पे एक अदिश राशि है, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी बनेगा। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी सदिश राशि जो है वो नहीं है। तो दोस्तों शक्ति, बलाघूर्ण, विस्थापन और त्वरण में से देखिए शक्ति की अगर हम बात करते हैं तो शक्ति भी दोस्तों एक अदिश राशि होती है, इसको याद रखिएगा। शक्ति भी एक अदिश राशि है, शक्ति बराबर कार्य बटे समय होता है, तो शक्ति भी एक अदिश राशि होती है। इसके अलावा बल, आघूर्ण, विस्थापन, त्वरण, ये सब सदिश राशियां हैं। तो आप समझ सकते हो जिस भौतिक राशि में मात्रा तथा दिशा दोनों निहित होते हैं उसे सदिश राशियां कहते हैं। जैसे बल हो गया, संवेग हो गया, भार हो गया और विस्थापन, त्वरण, बल आघूर्ण आदि। जबकि ऊर्जा, विद्युत धारा, दूरी, समय, शक्ति, द्रव्यमान, ये सब कैसी राशियां हैं? ये सब अदिश राशियां हैं। अगले प्रश्न पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा। कहते हैं बताइए कौन सा क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी एक वेक्टर मात्रा नहीं है। वेक्टर मात्रा का मतलब क्या होता है? अदिश राशि।
उसने कहा है वेक्टर मात्रा नहीं है। वेक्टर मात्रा होती क्या है? सदिश। वेक्टर मात्रा का मतलब होता है सदिश। तो इनमें से कौन सी सदिश राशि नहीं है? देखो गति या आवेग भी सदिश है, बल का गुरुत्व भी सदिश है, विस्थापन भी सदिश है। तो इसमें अदिश कौन है? विद्युत प्रवाह। तो यही हो जाएगी, वेक्टर मात्रा नहीं है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, उसके पहले थोड़ा सा देख लेते हैं। विद्युत प्रवाह वेक्टर मात्रा नहीं है। जिस भौतिक राशि में दोस्तों मात्रा मतलब परिमाण तथा दिशा दोनों निहित होते हैं उन्हें सदिश राशियां कहते हैं, जैसे वेग, बल, संवेग इत्यादि। और जिन राशियों में सिर्फ परिमाण होता है उन्हें अदिश राशि कहते हैं, जैसे चाल, दूरी, द्रव्यमान, आयतन आदि। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है एक वेक्टर राशि में परिमाण और दिशा। अब देखो परिमाण और दिशा दोनों की बात कर रहा है, मतलब सदिश राशि की बात कर रहा है, जबकि अदिश राशि में केवल परिमाण होता है और दिशा नहीं होती। निम्नलिखित में से कौन सी अदिश राशि है? तो दाब, विस्थापन, बल, संवेग में अगर बात करें विस्थापन की सदिश राशि होती है, संवेग भी होती है, बल भी होती है। दाब दोस्तों एक अदिश राशि है, तो राइट आंसर ऑप्शन ए होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। दाब एक अदिश राशि है क्योंकि इसमें परिमाण तो पाया जाता है परंतु दिशा नहीं होती है, जबकि बल, विस्थापन और संवेग ये सभी सदिश मतलब वेक्टर राशि हैं क्योंकि इनमें दिशा और परिमाण दोनों होते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न क्या है? संवेग में होता है। देखो संवेग एक प्रकार की सदिश राशि है तो इसमें परिमाण और दिशा दोनों होंगे, तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी बनेगा। अगला प्रश्न है सदिश राशि का उदाहरण बताइए। अब देखो यहाँ पे वजन, वेग, लंबाई, तापमान की अगर बात करती हैं तो वजन में भी केवल परिमाण दिशा नहीं होती है, केवल परिमाण होता है। वजन, तापमान और लंबाई ये सब सारे के सारे जो हैं अदिश राशि हैं, जबकि वेग जो होता है विस्थापन बटे जो आपका चाल, जैसे चाल बराबर दूरी बटे समय होता है, उसी तरीके से वेग बराबर विस्थापन बटे समय होता है। तो वेग में सदिश राशि है क्योंकि इसमें परिमाण और दिशा दोनों होती है, तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी होगा। ठीक है, अगले प्रश्न पे आते हैं, उसके पहले चीज़ें देख लेते हैं कि ऐसी राशि जिसे व्यक्त करने के लिए परिमाण तथा दिशा दोनों की आवश्यकता होती है अदिश राशि कहते हैं। बार बार देखो एग्जाम्पल आपके सामने आ रहे हैं, सदिश राशि सॉरी कहते हैं, सदिश राशियों के एग्जाम्पल सामने देख सकते हो, वेग है, विस्थापन है, त्वरण है और द्रव्यमान, ताप, लंबाई, चाल, ये सारी की सारी अदिश राशियां हैं। अगला प्रश्न है कि एक सदिश राशि में परिमाण और दिशा दोनों होते हैं, जबकि अदिश राशि में केवल परिमाण होता है और दिशा नहीं होती है, इनमें से कौन सी सदिश राशि है? तो दोस्तों कार्य तो अदिश राशि होती है और यहाँ पे कहता है कौन सी सदिश राशि है, कार्य तो अदिश राशि है। और अगर हम ऊर्जा और गति की बात करें तो ये भी अदिश राशि, तो विस्थापन कैसी राशि है? सदिश राशि। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे तो ऑप्शन नंबर सी होगा। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सी वेक्टर मात्रा है, मतलब सदिश राशि है। तो समय, तापमान, दूरी में से वेग में से जो वेग है वो आपकी एक सदिश राशि है, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से किस जोड़े की दिशा हमेशा एक समान होती है। तो आप आपको बताना बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो F बराबर क्या होता है दोस्तों, एम ए होता है। तो A और F मतलब बल और त्वरण की दिशा जो होती है एक समान होती है। तो करेक्ट आंसर आपका क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा। तो बल तथा त्वरण की दिशा हमेशा एक समान होती है। जिन भौतिक राशियों में परिमाण तथा दिशा दोनों निहित होते हैं उन्हें सदिश राशि कहते हैं। बल, त्वरण, वेग, संवेग इत्यादि ये सब सदिश राशियां हैं। जिन भौतिक राशियों में सिर्फ परिमाण होता है, परिमाण की आवश्यकता होती है, दिशा की नहीं, उन्हें अदिश राशि कहते हैं, जैसे चाल, दूरी, द्रव्यमान, आयतन आदि। ठीक है, अगला प्रश्न है, कुछ राशियों के भौतिक गुणों को दर्शाने के लिए उनके परिमाण के साथ साथ दिशा भी निर्दिष्ट की जाती है, इस प्रकार की भौतिक राशि को कहा जाता है। तो दोस्तों कुछ राशियों में भौतिक गुण को दर्शाने के लिए उनके परिमाण के साथ साथ दिशा भी निर्दिष्ट की जाती है, इस प्रकार की भौतिक राशि को हम लोग क्या कहेंगे, सदिश राशि कहेंगे। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए होगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसमें दिशा और परिमाण दोनों होते हैं, होता है? तो द्रव्यमान तो अदिश राशि है, दूरी भी अदिश राशि है, चाल भी अदिश राशि है, संवेग एक सदिश राशि है, तो इसमें दिशा और परिमाण दोनों होंगे। तो right answer option number C बनेगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया, निम्न में से अदिश राशि नहीं है, मतलब सदिश बतानी है। तो आयतन, द्रव्यमान, बल, लंबाई में बल दोस्तों सदिश राशि है, बाकी सब अदिश राशियां हैं। तो करेक्ट आंसर यहाँ ऑप्शन नंबर सी बनेगा। अगला प्रश्न है दोस्तों क्वेश्चन नंबर देखिए कि कार्य में, देखिए दोस्तों कार्य एक प्रकार की अदिश राशि है, तो इसमें कोई दिशा नहीं होती, केवल परिमाण होता है। करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तो इस तरीके से आपका ये क्वेश्चन भी हो गया। अब दोस्तों अगला टॉपिक जो है वो यांत्रिकी स्टार्ट होगा, तो अगले वीडियो में मैं कार्य से रिलेटेड सारे क्वेश्चन आपको कराऊंगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, न्यूमेरिकल बहुत सारे पूछे जाते हैं कार्य टॉपिक से, तो हो सके तो कार्य पढ़ के आइएगा। अगला टॉपिक जो आपको मिलेगा physics से रिलेटेड, वो कार्य से रिलेटेड क्वेश्चन मिलेंगे। आज के वीडियो में हम लोगों ने भौतिक राशियों से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है उनको समाप्त किया है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। धन्यवाद।